हेलो एवरीवन, देखिए हमारे पास MS Word के कुछ सेशन हो चुके हैं। पहला सेशन भी हो चुका है, सेकंड सेशन भी हो चुका है। अगर MS Word के कुछ सेशन आपको पढ़ना है तो आप प्लेलिस्ट में जाके आप सेशन को देख सकते हैं और राइट स्मार्ट चैनल को अगर सब्सक्राइब किया है तो उसके नोटिफिकेशन तो आपको मिलते रहते ही होंगे। तो यहाँ पर देखिएगा MS Word का जो तीसरा सेशन यहाँ पर हम लोग देखने वाले हैं, इस सेशन को अगर हम देखेंगे तो इन चीज़ों को हम समझेंगे भी। तो चलिए MS Word का जो तीसरा सेशन है उसको यहाँ पर देखते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन हैं, जो नए क्वेश्चन हैं उनको हम लोग यहाँ पर जरूर देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए जैसे क्वेश्चन दिख रहा है मेल मर्ज। अब मेल मर्ज क्या होता है, मेल मर्ज क्या है, ठीक है, mail merge tab is in combing register mailing and none of these. तो पहला ही शब्द दिख रहा है मेल। मेल, अब यहाँ पे हम मेल की बात, अपने मेल की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे एम ए आई एल की बात हो रही है, ना कि एम ए एल ई की बात हो रही है। तो मेल मर्ज, अगर मेल की बात करें तो हम लोग ईमेल की बात करते हैं। ईमेल की बात करते हैं तो यहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं, जैसे पर्टिकुलर हमें किसी लेटर का डिस्ट्रीब्यूशन करना है तो हम कैसे करें, उसमें नाम पता तो डालना ही पड़ेगा, एड्रेस डालना पड़ेगा, जैसे प्रेषक का एड्रेस, जिसको भेजना है उसको एड्रेस, तो वो उन एड्रेस की अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो राइट आंसर आपको खुद ही पता चल गया होगा कि राइट आंसर यहाँ पर हम लोग कौन सी बात करेंगे, मेलिंग की बात करेंगे कि मतलब हम किसी तरह से लेटर को एक दूसरे तक भेज सकते हैं। ठीक है, लेटर भेजने के लिए हम लोग मेलिंग या मेल मर्ज का यूज करते हैं, जो आपको कहाँ मिल जाएगा मेल मर्ज। अगर आप देखिएगा, अगर आपने MS Word पढ़ रखा है तो file menu, edit menu, view menu, ठीक, insert menu, format menu, tool menu, table menu, window menu या विन, आ, आपका हेल्प मेन्यू। तो इन मेन्यू में आप चेक करिएगा तो आपको मेल मर्ज मिल जाएगा, और अगर आप न्यू वर्जन चला रहे हैं तो भी आप मिल जाएगा। तो इसको आप देखिएगा कहाँ पर क्या चीज़ है, कैसे इसका यूज करते हैं। प्रैक्टिकल जरूरी है, चाहे वो कंप्यूटर में हो चाहे ज़िंदगी में हो। अगर आप प्रैक्टिकल नहीं करेंगे, बाहर नहीं निकलेंगे, चीज़ों को देखेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, तो चाहे कंप्यूटर हो चाहे दुनिया, समझ में नहीं आती। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, हाइपरनेशन ऑप्शन द अवेलेबल, तो किस टैब से हाइपरनेशन ऑप्शन अवेलेबल है, मतलब हाइपरलिंक टाइप का कुछ ऑप्शन है, चाहे वो इंसर्ट हो, पेज लेआउट हो, रेफरेंस हो या मेलिंग हो। तो राइट आंसर आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि भाई पेज लेआउट ऑप्शन होगा, पेज लेआउट।
Page layout option, insert में भी चीजें आती हैं, रेफरेंस है, मेलिंग है, पर यहाँ पे पेज लेआउट की बात कर रहे हैं हम लोग, पेज लेआउट, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, MS Word 2016। अब एक चीज और ध्यान रखिएगा, MS Word 2016। अब अगर हम लोग MS Word की बात कर लें, MS Word की बात कर लें तो MS Word के भी अलग-अलग वर्जन की बात कर लेते हैं, चाहे वो 2003 हो, चाहे वो 2007 हो। अब 2007 के जितने भी एबव होंगे उनका एक्सटेंशन क्या होता है बच्चों, तो डॉट डी ओ सी एक्स हो जाएगा, और 2003 है तो डॉट डी ओ सी हो जाएगा। तो इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा, डॉट डी ओ सी और डॉट डी ओ सी एक्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है 2016 में कवर पेज ऑप्शन अवेलेबल। तो भैया ये कवर पेज वाला जो ऑप्शन है वो कहाँ अवेलेबल है? होम टैब में, इंसर्ट टैब में, डिजाइन टैब में या लेआउट टैब में? तो भाई कवर पेज, कवर पेज जो कवर पेज होता है, किताब का जो कवर पेज होता है वो कहाँ अवेलेबल होगा? तो आप सभी समझ गए होंगे कि इंसर्ट। अगर हमें कोई चीज़ लानी है, कोई टेम्पलेट्स लाने हैं, कुछ कवर लाने हैं, कुछ क्लिप आर्ट लानी है, कुछ सिंबल लाने हैं, तो हम कहाँ से लाएंगे बच्चों? तो इंसर्ट से लाएंगे। और ये न्यू वर्जन है, न्यू वर्जन है, तो इसलिए इसको थोड़ा सा ध्यान रखना है, क्योंकि इनके एक्सटेंशन क्या होते हैं, डी ओ सी एक्स होते हैं, ठीक है। क्या होता है, डी ओ सी एक्स होता है। अब देखिए 2016 में ही फिर आ गया। 2016 की हम लोग बात कर रहे हैं ब्लैंक पेज। अगर हम ब्लैंक पेज की बात करें तो ब्लैंक पेज भी ऑप्शन कहाँ अवेलेबल होगा? तो भाई ब्लैंक पेज का ऑप्शन कहाँ अवेलेबल होगा? Home tab, insert tab, design tab या लेआउट। तो ये भी आप कहीं ना कहीं देख रहे होंगे कहाँ पे, तो राइट आंसर यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगा। मैंने क्या बोला, जो चीजें हमें लानी है, जो चीजें हमें अपने डॉक्यूमेंट्स में लानी है वो हमें कहाँ मिल जाएंगी, इंसर्ट में मिल जाएंगी, इंसर्ट में मिल जाएंगी। तो डॉक्यूमेंट्स में जो भी चीजें हमें एंटर करानी है वो सब कहाँ होती हैं, इंसर्ट में होती हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट दिया हुआ है सुपरस्क्रिप्ट। सुपरस्क्रिप्ट क्या होता है, जैसे साइंस में हम लोग कोई सूत्र लिखते हैं तो जैसे एच लिख दिया है, ओ लिख दिया है, पर कई बार आपने देखा होगा टू ऊपर लगा होता है। <coughs> तो अगर ऊपर लगा हुआ है तो सुपरस्क्रिप्ट हो गया, ऊपर लगा है तो क्या हो गया, सुपरस्क्रिप्ट हो गया।
और अगर ये नीचे लगा होता तो क्या हो जाता, सबस्क्रिप्ट हो जाता। तो क्या हो जाता, सबस्क्रिप्ट हो जाता। तो यहाँ पर देखिए लिखा है superscript, subscript, outline, emboss and grey engrave are known as. तो ये एम्बॉस एनग्रेव को किस नाम से जाना जाता है, फॉन्ट इफेक्ट या टेक्स्ट इफेक्ट, वर्ड आर्ट या क्लिप आर्ट। तो भाई वर्ड आर्ट और क्लिप आर्ट तो दोनों ही ऑप्शन अलग हैं। क्लिप आर्ट में क्या होता है बच्चों, यहाँ पे तो हम लोग इमेज देखते हैं, यहाँ पे हम लोग क्या देखते हैं, इमेज देखते हैं। वर्ड आर्ट में क्या है भाई, यहाँ पे हम लोग अक्षरों के डिजाइन देखते हैं, ठीक है। तो रह गए दो ऑप्शन, फॉन्ट इफेक्ट और टेक्स्ट इफेक्ट। तो इन्हीं में से ऑप्शन होना चाहिए। तो राइट आंसर हो गया फॉन्ट इफेक्ट। राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, फॉन्ट इफेक्ट राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि हम लोग चाहे सुपर स्क्रिप्ट हो चाहे सब स्क्रिप्ट की बात करें तो यहाँ पे हम लोग इन्हीं चीजों को देखते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट दिया हुआ है प्रेसिंग F8। तो फंक्शन की आपको खुद ही पता होगी कि फंक्शन की F1 से लेकर F12 तक की होती है। तो F1 से लेकर F12 तक सारी की होती हैं। अब इन की का जो यूज होता है, इन की का जो यूज होता है, लिखा है pressing F8 key for 3 time selected. अगर हम 3 टाइम सेलेक्ट करेंगे तो क्या होगा, a word, a paragraph, a sentence या इंटायर डॉक्यूमेंट। तो इसको प्रैक्टिकल तुरंत करके देखिए। इसको प्रैक्टिकल अगर तुरंत करके देखेंगे तो हमें समझ में आ जाएगा कि F8 से क्या चीज बन रही है। तो F8 से क्या चीज बन रही है, जल्दी से इसको देखिएगा। F8 की प्रेस करिएगा। कई बार फंक्शन अलग हो जाते हैं तो कंट्रोल के साथ प्रेस करिएगा या ऑल्टर के साथ भी प्रेस करिएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, जो भी अगर हम F8 की को 3 टाइम सेलेक्ट करेंगे तो एक सेंटेंस प्रोसेस में आ जाएगा। जो डेटा है डॉक्यूमेंट वो हमारा किस प्रोसेस में आ जाएगा, सेंटेंस प्रोसेस में आ जाएगा, ठीक है। तो इसको ध्यान दीजिएगा, sentence case, sentence process, upper case, lower case, ऐसे केसेस देखे होंगे। अब देखिएगा यहां पर लिखा है how many different document, how many different document you can open at one time. आप एक बार में कितने अलग-अलग दस्तावेज खोल सकते हैं? No more than 3, only one, as many as your computer memory will hold, as many as your task bar can display. तो यहाँ पे डिस्प्ले में कितनी बार शो हो सकता है, या 3 बार ही हो सकता है कि एक बार ही हो सकता है। तो ऐसा तो है नहीं how many different document you can open at one time, तो ऐसा नहीं है एक बार कई सारे डॉक्यूमेंट हम एक बार में ओपन कर सकते हैं, खोल सकते हैं। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी।
डिपेंड करता है आपकी मेमोरी, मतलब मेमोरी में यहाँ पे क्या हो गया, जैसे हम लोग बात कर लें रैम की, तो रैम आपको पता ही है, ठीक है, हमारे पास एक रीड एंड राइट मेमोरी होती है, रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है। तो किसी में आपने देखा होगा चार जीबी लगी हुई है, किसी में आठ जीबी लगी हुई है, ठीक है। और एक चीज आपने सुना होगा रोम, तो जैसा रोम का और रैम का साइज होगा उस पे ही डिपेंड होता है कि आप कितनी बार डॉक्यूमेंट ओपन कर सकते हो, कितने समय में कितने टाइम ओपन हो सकता है। क्योंकि कई बार होता है कि अगर आपकी मेमोरी ज़्यादा कमज़ोर है, कम लगी हुई है, तो कई बार हमारे पास सिस्टम हैंग हो जाता है। और जब सिस्टम हैंग हो जाएगा तो ऑल्टर कंट्रोल और डेल की भी बात करते हैं बच्चों, तो ऑल्टर कंट्रोल डेल से भी हम लोग जब चीज़ें हैंग हो जाती हैं तो प्रेस करेंगे तो टास्क बार ऑप्शन आएगा जिसमें हम इन टास्क करेंगे तभी वो चीज़ें हट जाएंगी। इसलिए depend on memory, depend on memory. अब लिखा है which feature do you use to create a newspaper like document, मतलब समाचार पत्र जैसा दस्तावेज बनाने के लिए आप किस सुविधा का उपयोग करते हैं। आप देखिएगा पिछले सेशन में मैंने पढ़ाया था कि किस टाइप का हम लोग बनाएंगे, बुलेट एंड नंबरिंग, तो ये तो हमारे पास बुलेट और नंबरिंग आ जाती है। जैसे कोई भी हेडिंग स्टार्ट करते हैं तो स्टार चाहते हैं तो स्टार आ जाए, ये आ जाए, ठीक है, या छोटा सा डॉट आ जाए, ठीक है। कई तरह से हम लोग अपने अन्य बुलेट या नंबर आ जाए या रोमन नंबर आ जाए, किसी तरह से भी हम लोग देखते हैं। टेबल्स, कॉलम या टैब स्टॉप। तो यहां पर अगर हम बात करें, यहां पर अगर हम बात करें बच्चों, तो which feature do you use to create a newspaper like document, तो राइट आंसर आपको समझ में आ गया होगा कि कौन सा आंसर सही होगा, कॉलम। तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि भाई कोई पेपर होगा उसका हिस्सा आपने देखा होगा ऐसे ऐसे न्यूज़ लिखी होती है, ये लाइनें तो नहीं होती हैं बट बीच में एक स्पेस दिख जाता है कि कितनी दूर में डेटा लिखा हुआ आता है, तो एक कॉलम वाइज डिसाइड हो जाता है। और पेज मेकर में भी आपने ऐसी चीजें बनाते हुए देखा होगा। अब लिखा है to convert a hyperlink email address to regular text, right click the email address and then click on the shortcut menu. ठीक है, तो edit hyperlink, select hyperlink, convert hyperlink या रिमूव हाइपरलिंक। तो पहले तो बच्चों हाइपरलिंक के बारे में तो जान ही लो। ये जो हाइपरलिंक आपको दिख रहा है ना, हाइपरलिंक का मतलब क्या होता है? हाइपरलिंक का मतलब होता है कि एक डॉक्यूमेंट आपने बनाया, इस डॉक्यूमेंट में अगर दूसरा डॉक्यूमेंट क्या कर रहे हो आप, अटैच करना चाहते हो, तो अटैच करने के लिए हम लोग हाइपरलिंक से ब्राउज करते हैं और ब्राउज करने के बाद ये जो हमारा डॉक्यूमेंट है, इसमें जो दूसरा डॉक्यूमेंट हमें जोड़ना है उस सोर्स डॉक्यूमेंट को इसमें हम अटैच कर देते हैं। जिसके बाद हम लोग कंट्रोल की हो, कंट्रोल प्लस के के द्वारा भी हाइपरलिंक डायलॉग बॉक्स ला सकते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, remove hyperlink, remove hyperlink option हो जाएगा, रिमूव हाइपरलिंक, ठीक है, रिमूव हाइपरलिंक। अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है हेडर एंड फुटर। तो हेडर और फुटर क्या होता है, कोई भी आप बुक ले लीजिएगा, चाहे वो रीजनिंग की हो, चाहे मैथ की हो, ठीक है, चाहे इंग्लिश हो, आपने देखा होगा सब में नीचे पेज नंबर दिए होते हैं, ऊपर हेडिंग दी होती है। तो इन चीज़ों को अगर हम देखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो बच्चों यहाँ पर header and footer can include text and graphic as well as, तो भाई ये कहाँ होते हैं, करंट डेट, पेज नंबर या करंट टाइम। तो मुझे लगता है तो ये तो सारी चीजें आ जाएंगी भाई, करंट डेट क्या है, पेज नंबर क्या है, करंट टाइम क्या है। तो क्या आंसर राइट कौन सा हो सकता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द एबव। तो हेडर फुटर तो आप समझ गए होंगे ना, जो ये पेज होता है, इस पेज के ऊपर आप पेज नंबर वन देना चाहते हैं, पेज नंबर इधर देना चाहते हैं, बुक का नाम देना चाहते हैं, तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर शो हो जाएंगी, ठीक है। हेडर एंड फुटर, हेडर मतलब हेड, फुटर मतलब नीचे की साइड। अब देखिएगा आगे हम लोग देखते हैं बच्चों, यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है बहुत ही सरल है, ऑप्शन से देख के ही लग रहा है कि यार ये तो सरल होगा, क्योंकि रीडू, कैंसल, अंडू और बैक स्पेस देखते हैं। तो what is the name of the feature that will allow you to take a step backward, मतलब एक स्टेप पीछे जाने की बात कर रहा है, if you have make a mistake, अगर कोई गलती हो जाती है तो उस सुविधा का क्या नाम है जो आपकी गलती करने पर एक कदम पीछे हटने की अनुमति देता है। जिंदगी में ऐसा नहीं है, जिंदगी में तो आपको फिर ट्राई अगेन करना पड़ेगा और आगे की ओर जाना पड़ेगा और आगे की ओर जाके ही गलती सुधारनी पड़ेगी। इसलिए करंट टाइम में मेहनत करते रहिए, क्योंकि अगर करंट टाइम में आप मेहनत करोगे तभी चीजें पॉसिबल हो जाएंगी। पर अगर एक बार आपने फेल हो गए, आपने तैयारी अच्छी से नहीं कर सकते, तो हमारी ज़िंदगी में कोई भी कंट्रोल जेड जैसा ऑप्शन नहीं है कि चलिए हम पीछे जाके यह गलती सुधार लें।
ठीक है, जैसे हम लोगों ने एक मूवी में देखा था कि भाई एक टाइम मशीन है या एक ऐसी घड़ी है जिसके द्वारा हम टाइम पीछे करके वापस चले जाते हैं। यह डिजिटल में तो है, MS Word में तो है, बट लाइफ में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। इसलिए जो भी मेहनत करनी है अभी करनी है। गलती सुधारने के लिए हम पीछे के टाइम में नहीं जा सकते, इसीलिए जो आज का समय है वो कर लो, क्योंकि एक घंटे बीतने के बाद वह चीज हिस्ट्री हो जाती है, इतिहास हो जाती है। तो बच्चों इन चीज़ों को ध्यान रखिए, जो गलतियां सुधारनी है वो हमें प्रेजेंट टाइम में ही सुधारनी है, जो मेहनत करनी है वो प्रेजेंट टाइम में ही करनी है, आगे कोई गलती सुधारने का मौका नहीं मिलता। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आप खुद ही समझ गए होंगे इसका ऑप्शन क्या होगा, सी, अंडू ऑप्शन, जिसको हम लोग कंट्रोल जेड करते हैं। कई बार बच्चे बोलते हैं काश जिंदगी में कंप्यूटर की तरह कंट्रोल जेड जैसा ऑप्शन होता। अगर कंट्रोल जेड सा ऑप्शन होता तो हम लोग कर लेते। इसकी की क्या होती है, कंट्रोल प्लस वाई होती है। कैंसिल और बैक स्पेस ये तो आप अलग चीजें हैं, बट राइट आंसर यहाँ पर खुद ही समझ में आ गया होगा, कंट्रोल जेड। अब लिखा है use to convert from upper case, जो अपर केस है to lower case and vice versa. तो toggle case, sentence case, lower case and upper case. तो भैया हम किससे करें? टॉगल केस तो हमारे पास सेंटेंस केस तो हो, टॉगल केस से हम लोग कैप्स लॉक भी कर सकते हैं, कैप्स लॉक बंद भी कर सकते हैं। तो मुझे लगता है ना कहीं ना कहीं जो टॉगल केस होते हैं उसी में अपर केस भी होता है, ठीक है, स्क्रॉल लॉक भी होता है, नंबर लॉक भी होता है। और सेंटेंस केस का तो मतलब हो गया जो पहला लेटर है वो बड़ा हो जाए, लोअर सारे छोटे हो जाएं। तो ऐसे कोई ऑप्शन नहीं है, तो राइट आंसर यहाँ पर टॉगल केस ही हो जाएगा, क्योंकि टॉगल, जो टॉगल केस होता है इसके अंदर तीन ऑप्शन होते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं, या तो क्या बोलते हैं, caps lock, number lock and scroll lock. तो ये हमारे पास टॉगल की होती हैं जिनके द्वारा हम अपर केस और लोअर केस बना सकते हैं। ठीक है, तो राइट आंसर पता चल गया। अब लिखा है you can open the sort. Sort मतलब असेंडिंग डिसेंडिंग करना, मतलब पहले ए है फिर बी है फिर सी है डी, कुछ इस तरह से आ जाए। Sort dialog box by choosing sort from, तो किसमें जाएंगे भैया? तो शॉर्टिंग करनी है, मतलब शॉर्ट चुनकर शॉर्ट डायलॉग बॉक्स खोल सकते हैं। तो व्यू में देखिए, व्यू में तो हमारे पास क्या आता है कि चीजों को केवल देखना हो। तो ये तो केवल पेज देखने की बात कर रहा है कि भैया देखना है, तो यहाँ पर हम देखने की बात कर रहे हैं। फॉर्मेट में है जो हम लोग एडिट करते हैं, एडिटिंग की बात करते हैं, फॉन्ट की बात करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे टूल्स में और डेटा में बस हम चीज़ों को देखेंगे। तो भाई टूल और डेटा की बात करें, टूल और डेटा की बात करें तो ऑप्शन भी हमें लगता है कहीं ना कहीं कहाँ होगा, डेटा। तो डेटा में हम लोग असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर की बात करते हैं, ठीक है, सॉर्टिंग की बात करते हैं, तो राइट आंसर हो गया डेटा, ठीक है। पहले आप ऑप्शन को चुना करो कि यार ये चार ऑप्शन हैं, इन चारों ऑप्शन में कौन से दो ऑप्शन बिल्कुल नहीं हो सकते, ठीक है। तो आपको जल्दी रिकवर हो जाएगा कि हाँ हम कहाँ पे जाएंगे। आप देखिए लिखा हुआ है when you save a file as a web page, Word convert the content of the document into. तो भाई देखिए यहाँ पर वेब पेज की बात कर रहा है, तो वेबसाइट का यह जो एक पेज है वो क्या कहलाता है, वेब पेज। और वेब पेजों का जो कलेक्शन होगा वो क्या कहलाएगा बच्चों, तो वो कहलाएगा, क्या कहलाएगा, वेबसाइट कहलाएगा। हम्म, और वेबसाइट का ये जो पहला पेज होगा कोई, वो क्या कहलाएगा, होम पेज, ठीक है। और ये जो पेजेस हैं इनको बनाने के लिए कहीं ना कहीं जो लैंग्वेज यूज करते हैं वो होती है H T M L, hyper text markup language, जिसको बनाने का श्रेय जाता है टिम बर्नर्स ली। किसको जाता है, टिम बर्नर्स ली को जाता है। तो ऐसी ही इंफॉर्मेशन आप ध्यान रखिएगा तो क्वेश्चन भी आपको सही मिल जाएंगे। तो राइट आंसर क्या हो गया, H T M L. H T M L, क्योंकि जावा हमारे पास, जावा एक एडवांस वर्जन है जिसमें हम लोग वेब डिजाइनिंग तो कर सकते हैं बट एक बड़े लेवल पे। पर्ल और यूनिक्स, तो यूनिक्स तो एक ऑपरेटिंग सिस्टम की श्रेणी में आ जाएगा, तो इसे तो हम कतई नहीं रखेंगे, ठीक है। तो ये चीजें आपको दिख गई होंगी, समझ में आ रही होंगी, इन चीजों को जरूर देखिएगा, ध्यान से पढ़िएगा, तभी समझ में आएगा। नेक्स्ट लिखा है what is the use of all caps feature in MS Word. तो it change all selected text into capital letter, in add caption for selected image, तो ये तो नहीं लग रहा है। It show all the image caption, ये भी नहीं लग रहा है। मुझे लगता है यहाँ पे यही सही होना चाहिए, क्योंकि सेलेक्ट करेंगे सारे टेक्स्ट को और कैपिटल लेटर में फिक्स कर देंगे केसेस में चेंज कर देंगे तो ये आंसर सही हो जाएगा। मतलब कुल मिला के पहला आंसर हमें सही लग गया, क्योंकि पहले सेलेक्ट ऑल करेंगे, मतलब कंट्रोल ए, और कंट्रोल ए करने से क्या होगा, जब सारा डेटा सेलेक्ट हो जाएगा ना, तो सारा डेटा सेलेक्ट होने के बाद कैपिटल लेटर आ जाएगा। अब देखिए लिखा है when you point to the corner of a table, the table move handle appears। ठीक है, तो भैया upper right, lower left, lower right, upper left. ठीक है, तो भाई पॉइंट जो आप देखते हो, जहाँ पे आप देखते हो ना कुछ ऐसा पेज अगर आपने देखा होगा, इस पेज पे आप ऐसे इंडेंट देखते हो रूलर में, ठीक है, या इधर भी देखते होगे, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, अपर लेफ्ट। किसी टेबल के कोना, ये कोने बने होते हैं ना अलग अलग, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, अपर लेफ्ट। क्लियर? चलिए, बहुत सही, बहुत सही। सभी लोग ऐसे ही आंसर देते रहिए, फटाफट आंसर देते रहिए और इसका आंसर देंगे तभी चीजें समझ में आएंगी। अब लिखा है फाइंड कमांड। फाइंड कमांड की अगर हम लोग बच्चों बात करें, find command in Word we can search. तो फाइंड कमांड किसको फाइंड कर सकता है, कैरेक्टर्स को, फॉर्मेट को, सिंबल को या ऑल ऑफ द एबव। तो यहाँ पर अगर हम बच्चों बात करें तो फाइंड जो कमांड है in Word you can search, तो यहाँ पे तो सारी चीजें आ सकती हैं, क्योंकि हम किसी भी चीज को यहाँ पर शायद सर्च कर सकते हैं, किसी भी चीज को यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। ठीक है, अब आगे देखते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है which is true when you insert an Excel worksheet into a Word document. मतलब यहाँ पे क्या है भाई, एक्सेल वर्कशीट को वर्ड दस्तावेज में कैसे सम्मिलित कर सकते हैं। तो Word is the destination document, Excel is the destination document, the worksheet is the destination document या document is the source document. तो यहां पर हम देखिए कह रहा है कि भैया true when you insert an Excel worksheet into a Word document, तो भाई जरूर कर सकते हैं। तो Word is the destination document, ठीक है, Word is the destination document. Clear. अब लिखा है कि भाई special tool bar that display a series of names, each of which represent, represent a list of command that can be used to perform task. तो भैया देखिए लिखा है एक विशेष टूल बार है जो नामों की एक श्रृंखला प्रदर्शित करता है, मतलब सीरीज, जिसमें प्रत्येक निर्देश सूची को प्रदर्शित करता है जिसका उपयोग कार्यान्वित किया जाता है। किसका प्रयोग करेंगे भैया, तो मेन्यू बार। साफ साफ लिखा है मेन्यू। तो मेन्यू क्या है, मेन्यू मैंने पहले ही बताया था कि मेन्यू क्या होता है बच्चों। तो मेन्यू हमारे पास लिस्ट ऑफ कमांड होता है, लिस्ट ऑफ कमांड।
लिस्ट ऑफ कमांड होता है जिसके अंदर कई सारे हमें मेन्यू देखने को मिलते हैं, चाहे वो फाइल मेन्यू हो, एडिट मेन्यू हो, ठीक है, व्यू मेन्यू हो, इंसर्ट मेन्यू हो, ठीक है, या फॉर्मेट मेन्यू हो, ठीक, टूल मेन्यू हो, टेबल्स मेन्यू हो, ठीक है, विंडो मेन्यू हो या हेल्प मेन्यू हो सकता है। ठीक है, तो ये सारी चीजें आप ध्यान रखिएगा। तो मेन्यू मतलब हो गया लिस्ट ऑफ कमांड, जहां से सारी चीजों को हम लोग वर्किंग कर सकते हैं। The special tool bar that display a series of name each will represent a list of command. तो देखिए यहां से छोटा सा क्लू मिल गया था, लिस्ट ऑफ कमांड। ठीक है, तो which is not in MS Word, मतलब MS Word में इनमें से कौन सी चीज नहीं होती। तो भैया देखो इटैलिक तो होता है, फॉन्ट होते हैं, बोल्ड होता है, पर कोई मैजिक टूल नहीं होता। देखिए यहाँ पर कोई भी मैजिक टूल नहीं होता, तो राइट आंसर यहाँ पर हो गया मैजिक टूल। कई बार छोटी मोटी खुराफात वाले क्वेश्चन भी आ जाते हैं, तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ऑप्शन आप आराम से दे सकते हो कि यार ये तो सिंपल सा है, नहीं होता है। अब देखिएगा लिखा है which enable us to send the same letter to different person. Same letter different person, मतलब हम क्या कर लें, अगर हमें सेम चीज ही भेजनी है तो इसका मतलब हम रिकॉर्ड करें, और रिकॉर्ड करेंगे तो हम किसकी बात करेंगे, मेल मर्ज की मैक्रो। अब देखिए मैक्रो ऑप्शन भी दिख रहा है, मेल मर्ज भी दिख रहा है, टेम्पलेट भी दिख रहा है। तो अगर हम रिकॉर्ड की बात करें तो रिकॉर्ड तो हमारे पास क्या हो जाएगा, सेम ऑप्शन की बात कर रहा है, सेम ऑप्शन की बात कर रहा है, तो राइट आंसर हमारे पास रिकॉर्ड भी कर लेंगे। और अब इसके पहले बताया था मेल मर्ज, तो राइट आंसर मेल मर्ज भी सही है, और मैक्रो के द्वारा भी हम लोग रिकॉर्ड करके सेम जगह कैटेगरी में भेज सकते हैं। अब लिखा है by default on which page the header of the footer is printed, on which page the header और द फुटर इज प्रिंटेड, मतलब डिफॉल्ट से लेख या आलेख को किस पृष्ठ पर मुद्रित होता है, तो first page, alternate page, every page या नन ऑफ द अबव। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑन एवरी पेज। अगर जैसे हमने ज्ञान भारती पहले बुक चलती थी, इंग्लिश लिटरेचर, रीजनिंग, मैथ, कुछ भी देखिएगा जो पहले हेडर पे लिखा होगा वो सभी पे लिख के आता है कि math by, reasoning by, computer by, तो ऐसी चीजें दिखती होंगी। तो कंप्यूटर बाई Puneet Sir हर पेज पे लग जाएगा। तो ऐसी छोटी-छोटी चीजें आप हर पेज पे लगाएंगे, इसी को हम लोग हेडर और फुटर बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, with which view can you see how text and graphic will appear on the printed page. मतलब किस दृश्य आप देख सकते हैं कि मुद्रित पृष्ठ पर पाठ और ग्राफिक कैसे दिखाई देंगे। तो यहाँ तो सिंपल सा है कि हमें केवल व्यू देखना है कि हमने जो व्यू बनाया, मतलब डेटा बनाया था, वो सब पे कैसा दिखेगा, कैसा होगा। तो भैया सिंपल सा है कि प्रिंट लेआउट होगा। प्रिंट लेआउट के द्वारा हम सारी चीजों को देख सकते हैं कि हम कैसा प्रिंट आउट निकालने जा रहे हैं, हमारे सामने कैसा प्रिंट आउट आएगा, हार्ड कॉपी में प्रिंट कैसा करेगा। तो इन चीजों को ही हम देख सकते हैं। तो right answer print layout, page layout या प्रिंट प्रीव्यू भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा बच्चों। ठीक है, अब आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बैकग्राउंड कलर और effect apply on document is not visible in, तो web layout view, print layout view, reading view या प्रिंट प्रीव्यू। तो मतलब ऐसी बैकग्राउंड चाहे कलर हो चाहे इफेक्ट हो, applied on document is not visible, मतलब कोई भी ऐसी चीज जिसका प्रभाव दिखाई ना दे। तो यार अगर हम कुछ लिख रहे हैं तो प्रिंट लेआउट में तो दिखना चाहिए, प्रिंट प्रीव्यू में भी दिखना चाहिए, तो कहाँ नहीं दिखना चाहिए? तो आप समझ जाइए प्रिंट प्रीव्यू पे, यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू ऑप्शन है, वेब लेआउट में भी नहीं दिखता है, वेब लेआउट में भी नहीं दिखता है, देखिएगा करके। फिर लिखा है which of the following help to reduce spelling error in the document. Spelling error तो भैया कौन सा जो त्रुटि को काम में मदद करता है? भैया अगर हम क्या होता है, कोई हमारे स्पेलिंग एरर आ रही है, मतलब रेड लाइन आ रही है, ग्रामेटिकल एरर ग्रीन वेब आ रही है, हाइपरलिंक ब्लू वेब आ रहा है, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हम किसके द्वारा सही कर देंगे? ऑटो करेक्ट के द्वारा ना। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो गया? ऑटो करेक्ट आंसर हो गया। तो देखिए बहुत ही अच्छी अच्छी चीजें हैं, इनको आप लोग सही करिए, समझिए, और सारी चीजें अगर समझ में आ रही हैं तो पुराने वीडियोस भी देखने हैं और चैनल पर नए भी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, जिससे ऐसे बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो मिल जाएंगे जो आपके डेटा को सही भी करेंगे और समझाएंगे भी, और कोई भी एरर होगी तो वो भी आपको समझ में आ जाएगी। ठीक है, तो चलिए आज का सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं, और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते रहिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे तभी तो बच्चों क्या मिलेगा, नोटिफिकेशन मिलेगा। तो चलिए पुनीत मिश्रा की तरफ से आज के लिए धन्यवाद। नेक्स्ट सेशन में हम लोग फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।